Hello friends, welcome to RS Learning. आज बात करेंगे, आ, आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेजरिंग टाइम। ये आपका टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बात करते हैं मेजरिंग टाइम के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे टाइम क्या होता है। टाइम क्या होता है? Time play a very important role in our life. Time हमारी लाइफ में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर बात करते हैं SI unit, the SI unit use for the measuring of time is second. Means जो एसआई यूनिट है टाइम की वो क्या है? सेकंड है। कुछ और यूनिट्स हैं जिसमें टाइम को मेजर किया जाता है। मिनट हो गया, आवर हो गया एंड मीन सोलर डे हो गया। तो ये कुछ अदर यूनिट्स हैं। कभी-कभी क्वेश्चन में आ जाता है तो आपको ध्यान रखना है कि एसआई यूनिट टाइम की क्या रहती है, क्या होती है? सेकंड होती है। ठीक है, कुछ और यूनिट है, आपने देखा होगा मिनट, सेकंड, आवर, है ना, इसमें देखा है। लेकिन क्या है कि जो एसआई यूनिट है ओनली क्या है? सेकंड है। आपको क्या करना है? सेकंड पे टिक करना है। ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में ऐसा आ जाता है, सेकंड दे रखा होगा, आवर दे रखा होगा, मिनट दे रखा होगा, आपसे पूछ लिया जाएगा कि एसआई यूनिट ऑफ टाइम क्या होती है, आपको किस पे टिक करना है? सेकंड पे टिक करना है। क्लियर है? तो ये तो हो गया कि जो एसआई यूनिट है टाइम की क्या होती है? सेकंड होती है। अब यहां पर एक नया पॉइंट आया है मीन सोलर डे। क्या होता है मीन सोलर डे? तो चलिए बात करते हैं मीन सोलर डे के बारे में। जैसे कि अर्थ है, अर्थ क्या है, अपनी एक्सेस पे क्या कर रही है? रोटेशन कर रही है। तो एक रोटेशन कंप्लीट करने के लिए अर्थ को, एक रोटेशन कंप्लीट करने के लिए अर्थ को जितना टाइम लगता है, जितना टाइम वो लेती है, उसको बोला जाता है मीन सोलर डे। क्या बोला जाएगा? Mean solar day. तो मीन सोलर डे को आप डिफाइन भी कर सकते हो। Mean solar day is the time taken by the earth to make one complete rotation about its own axis. Clear है कि कितना टाइम ले रही है ये कंप्लीट रोटेशन को कंप्लीट करने के लिए अपने एक्सेस के अराउंड। ठीक है, तो वो क्या होता है? वो उसका मीन सोलर डे होता है। अब बात करते हैं, ये तो क्लियर हो गया होगा आपको। अगर आपको डे का जो टाइम है उसको मेजर करना है तो किसमें मेजर करेंगे? हो सकता आवर हो and minute and second. Means जो आपका टाइम है डे का वो किसमें मेजर करेंगे? Our, minute and second. तो कुछ सिस्टम होते हैं जैसे कि 12 आवर क्लॉक सिस्टम, दो तरह के सिस्टम होते हैं जो मोस्टली आप पढ़ते हैं, 12 आवर क्लॉक सिस्टम एंड दूसरा होता है 24 आवर क्लॉक सिस्टम। अभी फिलहाल में बात करेंगे 12 आवर क्लॉक सिस्टम की एंड न्यू जो 24 आवर क्लॉक सिस्टम है बहुत जल्दी इसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो क्या है 12 आवर क्लॉक सिस्टम? 12 आवर सिस्टम में क्या होता है कि जो डे होता है टू पार्ट में डिवाइड रहता है, जो कि कौन से रहते हैं? 12 आवर पीरियड। तो आपके टू ट्वेल्व आवर पीरियड में डिवाइड रहता है, पूरा दिन आपका किसमें रहता है? 12 आवर पीरियड में डिवाइड रहता है। जिसमें क्या होता है, कुछ टाइम आपका मिडनाइट से नून तक चलता है। मिडनाइट से आपका कहाँ चलता है? नून तक चलता है, जिसको लिखा जाता है ए एम। आपने देखा भी होगा जो वाचेज वगैरह बहुत सारे आपने देखे होंगे, ए एम पी एम आपने सुना तो होगा ही बिल्कुल। लेकिन क्या होता है, मिडनाइट से नून तक वो किसमें, ए एम के अंदर आता है, और इसके बाद नून से मिडनाइट किसके बीच में आता है, जो नून और मिडनाइट है वो आता है, उसको पी एम क्या लिखा जाता है, पी एम लिखा जाता है। तो दो आपके पीरियड्स हैं, ट्वेल्व आवर पीरियड्स आपके क्या हैं, टू एम। एक तो मिडनाइट से नून तक चलेगा जिसको कैसे ए एम से लिखा जाएगा, और एक आपका क्या चलेगा नून से मिडनाइट जिसको पी एम से लिखा जाएगा। ठीक है, तो दोनों आपको ध्यान रखने हैं। अब बात करते हैं कुछ डिवाइसेस हैं कि जिससे आप टाइम का मेजरमेंट करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट डिवाइसेस हैं, इनको आप ध्यान समझिएगा कि डिवाइसेस फॉर टाइम मेजरमेंट। तो दो सॉरी जो आपकी डिवाइसेस हैं, सबसे पहले बात करेंगे एंशिएंट टाइम में, क्योंकि पहले के लोग जो एंशिएंट टाइम में जो लोग थे किस तरह से टाइम को मेजरमेंट करते थे, वो करते थे कैसे, जो सन है या मून है या कुछ हेवनली बॉडी है उनके मूवमेंट से टाइम का मेजरमेंट करते थे। कैसे करते थे, जो हेवनली बॉडी है या फिर सन है मून है उनके जो मूवमेंट हो रहा है उनके मूवमेंट से टाइम का मेजरमेंट करते थे। जैसे कि एंशिएंट टाइम में ग्रीक ने डेवलप किया था सन डायल, यहाँ पर बना हुआ है सन डायल। तो सन डायल किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, यहाँ पर एक रॉड बनी हुई है, ये क्या है, रॉड है, रॉड बनी हुई है। तो जैसे ही सन की पोजीशन चेंज होती है, जैसे ही सन की पोजीशन चेंज चेंज होती है तो जो इसकी शैडो बन रही है, शैडो की पोजीशन और उसकी लेंथ भी चेंज होती रहती है। तो इस आ, इसके अकॉर्डिंग वो क्या टाइम का पता लगा लेते थे। जैसे ही सन की पोजीशन चेंज होती थी, इसकी जो लेंथ है और इसकी जो पोजीशन है, जो रॉड की पोजीशन और लेंथ है, जो उसकी शैडो बन रही है वो भी चेंज होती रहती है। तो इसके अकॉर्डिंग टाइम का पता लगा लिया जाता था। इस प्रिंसिपल पे वो सनडायल वर्क करता था। क्लियर है। अब बात करते हैं कि अगर आपको वैसे डिफाइन करना है तो आप डिफाइन कर सकते हो कि sundial which work on principle that shadow of the rod place in it change its position and length with position of the sun. Sun की पोजीशन के साथ जो इसकी शैडो की जो पोजीशन है और जो लेंथ है वो भी चेंज होती रहती है। इस प्रिंसिपल पे ये वर्क करता था। अब बात करते हैं कि सैंड क्लॉक क्या होता है। सैंड क्लॉक एक और डिवाइस है, एंशिएंट डिवाइस है, जिससे कि टाइम का टाइम को मेजर किया जाता था। तो सैंड क्लॉक में क्या था, सैंड क्लॉक में एक quantity of certain certain quantity of the जो सैंड होती है वो यहाँ पे फिल रहती थी। जो सैंड है वो क्या रहती है, इसमें फिल रहती है। तो एक fix interval of time means बोल सकते हैं fix amount of time, fix amount of time में यहाँ पर जो लोअर चैम्बर से अपर चैम्बर में सैंड क्या होती है, सैंड यहाँ पर ट्रांसफर हो जाती थी। तो इस प्रिंसिपल पे ये वर्क करता था। किस प्रिंसिपल पे, कि इसकी जो सैंड है, सैंड कहाँ पर अपर चैम्बर से लोअर चैम्बर में पहुँच जाती थी एक फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम में। तो वहाँ पर जैसे ही पूरी की पूरी सैंड नीचे पहुँच जाती है तो इसका मतलब वो जो फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम है उसका पता लग जाता था। तो इस बेसिस पे जो सैंड क्लॉक है वो वर्क करती थी।
ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको नहीं क्लियर हुआ है तो आप इसको बार बार रिपीट करिएगा, सुनिएगा वीडियो को, आपके सारे जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और कोई भी डाउट होया करे, किसी भी टाइप का, अगर आपको डाउट कोई भी टॉपिक में, किसी भी पॉइंट में अगर आपको डाउट होया करे, आप कमेंट किया करिए। और कमेंट के साथ साथ अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक भी ज़रूर किया करिए, जिससे कि हमको भी पता चलता है कि आपको पसंद भी आ रहा है या नहीं आ रहा है, सही भी समझ में भी आ रहा है नहीं आ रहा है। ठीक है, लेकिन आपकी जो प्रॉब्लम है उनको आप कमेंट जरूर किया करिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ये तो हो गया एंशिएंट टाइम के बारे में। अब बात करते हैं अभी फिलहाल में जो मॉडर्न टाइम चल रहा है, तो नाउ डे अभी जो यूज़ कर रहे हैं टाइम मेजरमेंट करने के लिए, तो मॉडर्न क्लॉक्स वगैरह और वॉचेज वगैरह चल रही हैं जिनसे टाइम का मेजरमेंट किया जाता है। तो काफ़ी टू डिस्टिंक्ट स्टाइल की जो क्लॉक्स है, क्लॉक्स के बारे में बात करेंगे कि एनालॉग क्लॉक्स हो गई और डिजिटल क्लॉक्स हो गई जिससे टाइम का मेजरमेंट किया जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे एनालॉग क्लॉक के बारे में। एनालॉग जो क्लॉक होती है आपकी किस तरह से होती है, ये बेसिकली आपकी एक सर्कुलर डायल रहता है जिसको फेस भी बोला जाता है। एक सर्कुलर डायल रहता है जिसमें कि एक सर्कुलर स्केल फिक्स रहती है। कहाँ तक फिक्स रहती है? ट्वेल्व आवर तक फिक्स रहती है। ट्वेल्व आवर की एक सर्कुलर जो स्केल है, आप कहाँ तक टाइम पता लगा सकते हैं? ट्वेल्व आवर तक। क्लियर है? तो सर्कुलर स्केल रहती है ऑफ ट्वेल्व आवर की। और साथ में क्या इसमें हैंड भी रहते हैं, इसमें क्या हैंड भी रहते हैं, हो सकता है टू हो या फिर थ्री हो, कई कई टाइप की आती हैं। आपको टू हैंड भी मिल सकते हैं और थ्री हैंड भी मिल सकते हैं, जो कि सेंटर पे फिक्स रहते हैं। सेंटर पे क्या रहते हैं? फिक्स रहते हैं, है ना। यहाँ पर सेंटर पे फिक्स रहेंगे और ये रोटेट करते रहेंगे अबाउट सेंटर। सेंटर के अबाउट टू है या फिर थ्री हैंड है, वो क्या करेंगे? रोटेट करेंगे। इससे जहाँ पे भी जो, जो भी हैंड है आपकी, उसकी टिप जहाँ पे पहुँच जाती है उससे आप टाइम की जो रीडिंग है वो पता लगा सकते हैं। क्लियर? तो ये तो हो गया आपका किसके बारे में, एनालॉग क्लॉक के बारे में। साथ में उसमें क्या हो, और क्या होता है कि जो ट्वेल्व आवर स्केल है इसको डिवाइड किया जाता है किसमें, सिक्सटी मिनट स्केल में। जैसे आपको टाइम का पता लगाना है तो आप टाइम का पता लगा सकते हो किसमें, मिनट में भी पता लगा सकते हैं, क्योंकि सिक्सटी मिनट स्केल में वो डिवाइडेड है। और आप सेकंड का भी पता लगा सकते हैं क्योंकि सिक्सटी सेकंड स्केल में भी ये डिवाइड रहती है, अगर आपको सेकंड का पता लगाना है। क्लियर है? ये तो बेसिकली आप देखते चले आ रहे हैं, आप पता लगा सकते हैं किस तरह से टाइम देखना होता है। और बात करते हैं कि डिजिटल क्लॉक, डिजिटल क्लॉक के बारे में बात करते हैं। तो डिजिटल क्लॉक क्या होती है? डिजिटल क्लॉक में ये डायरेक्ट जो आपको वहाँ पर डिस्प्ले रहती है, इसमें क्या होती है, एक डिस्प्ले रहती है। क्या रहती है? डिस्प्ले रहती है, जिसपे कि जो टाइम है आप क्लियरली देख सकते हैं, नंबर के फॉर्म में आप टाइम को देख सकते हैं। उसमें क्या क्या रहता है कि आवर और मिनट दिख रहे होते हैं। हो सकता और भी जो डिजिटल, जो आपकी डिजिटल क्लॉक्स हैं उसमें आपको आवर मिल जाए और मिनट मिल जाए एंड सेकंड भी मिल जाते हैं। जरूरी नहीं कि दो तरह की होती है, जैसे उसमें डायल, जो आपकी एनालॉग क्लॉक है उसमें टू डायल मिलते हैं, थ्री डायल भी मिल जाते हैं, लेकिन डिजिटल में आपको क्या हो सकता है आवर और मिनट ही मिले। तो कुछ ऐसे आपके डिजिटल क्लॉक्स रहती हैं जिसमें कि आवर और मिनट आपका सेकंड तीनों ही आपको देखने को मिल सकते हैं।
तो ये सारी चीज़ें ये क्लॉक्स के बारे में आपको ध्यान रखना है। तो अब चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। टाइम इंटरवल क्या होता है? टाइम इंटरवल, इसको समझिएगा ध्यान से। टाइम इंटरवल क्या होता है? अगर आपको टाइम इंटरवल डिफाइन करना है तो क्या होता है? Time interval is a, definite duration of the time between two given instant. कोई भी दो इंस्टेंट है, कोई भी दो इंस्टेंट है, उसके बीच में, उसके बीच में क्या, अ, ड्यूरेशन है, क्या टाइम है, वो क्या होता है? टाइम इंटरवल होता है। उसके बीच में कितनी ड्यूरेशन लग रही है, अ, कितना ड्यूरेशन ऑफ टाइम लग रहा है, वो क्या है? वो टाइम इंटरवल कहलाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। जैसे कि अगर कोई भी है, अ, अगर आप डिफाइन करना चाहें, it is defined as the time, elapsed between, between the given events. जैसे अगर एग्जांपल की बात करते हैं कि स्पोर्ट्स इवेंट है या फिर एक्सपेरिमेंट हो रहा है लैबोरेटरी में, आप क्या किया कि एक्सपेरिमेंट आपका स्टार्ट हो गया, ठीक है, आप गए, एक्सपेरिमेंट आपका स्टार्ट हो गया, यहाँ से चलना स्टार्ट हुआ और आपका खत्म हो गया कुछ टाइम बाद। तो जो बीच का टाइम है, जो आपका बीच का टाइम है, वो क्या होगा? टाइम इंटरवल होगा। ऐसे जैसे आप स्पोर्ट्स वगैरह खेलने जा रहे हैं, तो अब जब आप खेलने गए और आपका जो स्पोर्ट है उसका एंड हो गया, खत्म हो गया, मीन्स क्या है कि ये जो बिगिनिंग पॉइंट है और यहाँ पर जो आपकी इवेंट है या जो आपका स्पोर्ट है, ये यहाँ पर बिगिनिंग पॉइंट है और ये आपका क्या है, एंड पॉइंट है। ठीक है, तो बिगिनिंग से और एंड के बीच में जितना टाइम आपका ड्यूरेशन ऑफ द टाइम है वो क्या होता है, वो टाइम इंटरवल के अंदर आता है। उसको क्या बोलेंगे? टाइम इंटरवल बोलेंगे। क्लियर है? तो ये तो है टाइम इंटरवल के बारे में। चलिए अब बात करते हैं कि अगर जैसे आपको मेजर करना है, जो टाइम इंटरवल है वो मेजर करना है तो किससे करते हैं? स्टॉप, जो स्टॉप वॉच हो गई है आपकी, स्टॉप वॉच हो गई है एंड स्टॉप क्लॉक्स हो गई हैं, उसकी हेल्प से आप जो टाइम इंटरवल है उसको मेजर कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है। तो अब बात करते हैं, जैसे अभी आपने देखा था ट्वेल्व आवर क्लॉक सिस्टम, अब स्टार्ट हो जाएगा आपका twenty four hour clock system. तो बात करेंगे twenty four hour clock system की। क्या होता है twenty four hour clock system है? जो आपका टाइम है कहाँ से स्टार्ट होगा, आपका जो टाइम है कहाँ से स्टार्ट होगा, जीरो जीरो, इसको बोलते हैं colon, zero zero colon zero zero से ट्वेल्व आवर तक आप ट्वेल्व आवर्स कहाँ से स्टार्ट, यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ तक चलेगा। मीन्स दो पीरियड में इसमें रहता है। जैसे आपने उसमें देखा था ए एम, आपने देखा था ए एम देखा था, इसमें क्या रहता है कि आपका जो टाइम पीरियड है कहाँ से स्टार्ट होगा, आपका मॉर्निंग से नून तक चलेगा। कहाँ तक चलेगा? मॉर्निंग से नून तक। जो आपका नून वाला पीरियड था वो क्या था, ए एम था, जो आपने ट्वेल्व आवर क्लॉक सिस्टम में देखा था। यहाँ भी क्या है, आपका जो मॉर्निंग है मॉर्निंग से नून तक चलेगा, लेकिन टाइम आपका क्या रहेगा, zero zero colon two zero zero, कहाँ तक चलेगा, ट्वेल्व जीरो जीरो तक चलेगा। क्लियर है? ये तो हो गया आपका कौन सा वाला टाइम, मॉर्निंग से नून वाला। और सेकंड वाला जो पार्ट होता है वो कहाँ चलेगा, ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फोर आवर तक, ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फोर आवर तक। इसमें जो पीरियड होता है वो क्या होता है, नून से मिडनाइट तक। क्या होता है, नून से मिडनाइट तक होता है। तो आपको इसको ध्यान समझना है।
आपके दो पीरियड चलेंगे, एक तो आपका जीरो से लेकर ट्वेल्व तक चलेगा, फिर आपका ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फोर तक चलेगा। जो आपका जीरो से ट्वेल्व तक चल रहा है वो आपका कौन सा पीरियड है, वो आपका मॉर्निंग से नून वाला है। जो आपका ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर चल रहा है वो आपका क्या है, आपका वो नून से मिडनाइट वाला है। तो दोनों ही पीरियड आपको ध्यान रखने हैं। जैसे एग्जाम्पल में अगर दे रखा आपका टाइम दे रखा, मान लो टू थर्टी आवर दे रखा है, तो इसका मतलब क्या है, अगर आप ट्वेल्व आवर क्लॉक सिस्टम में जाएंगे तो इसका मतलब क्या है कि टू थर्टी ए एम हो रहा है उस टाइम। लेकिन अगर हो रहा है सेवनटीन आवर तो इसका मतलब क्या है, आपको क्या करना है, सेवनटीन को आपको ट्वेल्व से सब्ट्रैक्ट कर देना, तो क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, फाइव पी एम हो रहा है इस टाइम। जब जो ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक सिस्टम की बात करेंगे, जब क्या हो रहा होगा, सेवनटीन आवर हो रहा होगा टाइम, तो उस टाइम पे अगर ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक की बात करेंगे तो क्या हो रहा हो, तो यहाँ पर तो ट्वेंटी, यहाँ पर सेवनटीन आवर हो रहा है। अगर ट्वेल्व आवर की बात करेंगे तो क्या हो रहा होगा, फाइव पी एम हो रहा होगा। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आपको समझ लेना है। और भी बताता हूँ कि ये जो यूजेज हैं इसके इस तरह से जो फैसिलिटीज़ हैं कहाँ आपको मिलेंगी, जैसे कि रेलवे वगैरह हो गया या फिर एयरलाइंस वगैरह हो गया, तो वहाँ पर ये जो आपको twenty four hour clock system है वहाँ पे देखने को मिल सकता है। जैसे कहीं आप पापा के साथ कहीं घूमने गए होंगे, ट्रेन वगैरह से जाते होंगे, तो वहाँ बोलता है कि गाड़ी नंबर ये इस प्लेटफॉर्म पे आ रही है, इस तरह से बोलता है ना, है ना। तो यहाँ पर दे भी रखा है, जैसे इसमें देख सकते हैं आप, ये दे रखा है कि न्यू दिल्ली दे रखा है ना, रूट नंबर वन है, अराइवल टाइम ये दे रखा है, और इसका जो डिपार्टमेंट जो डिपार्ट वाला टाइम है वो क्या दे रखा है, twenty two colon thirty. Means क्या है, ट्वेंटी टू, यहाँ पर क्या दे रखा है, ट्वेंटी टू दे रखा है और कॉलन थर्टी दे रखा है। तो इस तरह से जो टाइम है आपका क्या चलेगा, जीरो से ट्वेल्व तक चलेगा एंड ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर तक चलेगा। क्लियर है? मीन्स मॉर्निंग से नून जो आपका होगा वो क्या होगा, जीरो से ट्वेल्व, और जो आपका नून से मिडनाइट वाला होगा वो कौन सा होगा, ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर। क्लियर है? ये तो हो गया twenty four hour clock system. अब कुछ और चीज़ें समझते हैं कि जो इसकी मेन फीचर है इस सिस्टम की, क्या मेन फीचर है कि ए एम और जो पी एम है आपका, जैसे आप ट्वेल्व आवर सिस्टम में आप देख रहे थे ट्वेल्व वाली में, है ना, ट्वेल्व आवर सिस्टम में देख रहे थे ए एम पी एम था, लेकिन यहाँ पे ए एम पी एम नहीं है, यहाँ पे डायरेक्ट आपका टाइम चल रहा है ट्वेंटी फोर तक चल रहा है टाइम। ठीक है, ट्वेंटी फोर नहीं होता है वो जीरो जीरो हो जाता है, लेकिन ट्वेंटी फोर तक चल रहा है, तो इसका मतलब क्या है, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहता है इसमें। ठीक है, इससे जो कन्फ्यूजन है वो उससे हम बच जाते हैं कि ए एम लिखना है या फिर पी एम लिखना है, उससे हम, हम लोग बच जाते हैं। जो टाइम आप और सेकंड आपका क्या है, जो फीचर आपका सेकंड है वो क्या है कि टाइम आपका किसमें शो होगा, फोर डिजिट में शो होगा। एक में आपको आवर मिलेगा और दूसरे में आपको मिनट मिल जाएंगे। क्लियर है? एक आपका क्या होगा, जैसे यहाँ पर दे रखा था, ये मान लो यही दे रखा है, है ना, क्या है 15 और बीच में यहाँ पर डॉट डॉट लगे हुए, इनको बोला जाता है कॉलन। क्या बोला जाता है? कॉलन, ठीक है। 15 कॉलन जीरो जीरो मीन्स 15 आवर हो रहा है और जीरो जीरो आपका क्या है, मिनट्स है। तो इस तरह से आप जो 4 डिजिट में आपको टाइम देखने को मिल सकता है, ठीक है। और बात करते हैं टाइम की। Time is express continuously from zero zero midnight, means जैसे ही आप पहुंचते हैं, अब ध्यान देना इस चीज़ को कि आप जीरो से चलते हैं 24 पर पहुंचते हैं, 24 कॉलन जीरो जीरो, तो 24 आपका नहीं वहाँ पर दिखता है, है ना, 24 नहीं दिखता है, जीरो जीरो आ जाता है। जीरो जीरो का मतलब क्या है कि जो 24 है वो क्या करता है, कोइंसाइड कर जाता है एक दूसरे के ऊपर, तो 24 लिख के नहीं आता है, वो जीरो जीरो ही हो जाता है। जैसे चल रहा है आपका 23 चल रहा है, है ना, twenty three, twenty three colon fifty eight and इसके बाद 59, फिर क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे 59 लिखा हुआ है। 59 के बाद क्या होगा, सीधा आपका जीरो जीरो हो जाता है। इसका मतलब क्या है, वो 24 ही होता है, लेकिन दोनों क्या कर जाते हैं, कॉन्साइड कर जाते हैं। तो ये 24 आवर सिस्टम भी आपको ध्यान रखना है और एक दूसरे से रिलेट करना है, साथ में चीज़ें आपकी कोई कन्फ्यूजन आपके दिमाग में नहीं रहना चाहिए। अगर तब भी आपके दिमाग में कोई भी कन्फ्यूजन है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब देखिएगा कि अगर कन्वर्जन आपको करना है, आपको कन्वर्जन करना है 12 आवर्स जो टाइम है आपको किस में कन्वर्ट करना है, आपको 24 आवर टाइम में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर क्या दे रखा है, ट्वेल्व थर्टी ए एम, क्या हो रहा है, ट्वेल्व थर्टी ए एम हो रहा है। तो जैसा मैंने बताया था कि वहाँ पर जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है, जीरो के बाद वन टू थ्री इस तरह से चलेगा टाइम। तो यहाँ पर क्या है, ट्वेल्व थर्टी ए एम हो रहा है, ट्वेल्व सब्सट्रैक्ट करेंगे तब तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थर्टी, जो आपका जीरो जीरो थर्टी मिनट्स क्या होगा, थर्टी थर्टी आपका क्या हो जाएगा, थर्टी मिनट्स आ जाएगा। क्लियर है, ये आपका किसमें कन्वर्ट हो गया, ट्वेंटी फोर आवर में कन्वर्ट हो गया। जैसे आपका जो बी वाला पार्ट वो दे रखा है वन कॉलन थर्टी मिनट, है ना, ए एम दे रखा है, लेकिन यहाँ पर क्या दे रखा है, ए एम, इसका मतलब कौन सा टाइम चल रहा है आपका, मॉर्निंग टू आपका नून वाला टाइम चल रहा है, ठीक है। वो तो कहाँ तक चलेगा, वो ट्वेल्व तक चलता है। तो जो आपका टाइम है वो क्या रहेगा, वन कॉलन थर्टी मिनट या वन आवर थर्टी मिनट आपका वो टाइम रहेगा। क्लियर है। बात करते हैं सी की। सी में क्या दे रखा है, सी में क्या दे रखा है, फोर ट्वेंटी पी एम, ठीक है, four hour twenty minute P M दे रखा है। अब आपको इसको भी किसमें कन्वर्ट करना है, ट्वेंटी फोर आवर में कन्वर्ट करना है। तो कैसे आप कन्वर्ट करेंगे, आप क्या कर दीजिए, यहाँ पर पी एम दे रखा है, ठीक है, पी एम दे रखा है, इसका मतलब कौन सा टाइम चल रहा है आपका, ठीक है, नून से आपका मिडनाइट वाला टाइम चल रहा है। तो अब नून से मिडनाइट वाला जब टाइम जा रहा है तो वहाँ पर क्या होता है कि 12 से 24 के बीच में होता है, लेकिन यहाँ पर फोर ही, फोर ही दे रखा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें 12 को ऐड करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, 12 प्लस फोर आवर ट्वेंटी मिनट। तो जब ऐड करेंगे क्या आ जाएगा आपका, सिक्सटीन आवर ट्वेंटी मिनट, ये आपका ट्वेंटी फोर आवर सिस्टम का टाइम आ जाएगा।
बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, क्या दे रखा है 9:45 पीएम। अब पीएम आ रहा है, ठीक है, जब 24 आवर में जाते हैं तो कहाँ से चलता है आपका, 12 से 24 के बीच में रहता है। तो इसमें भी आपको क्या करना है, 12 को ऐड कर देना है। जैसे 12 को ऐड करेंगे क्या आ जाएगा, 21 कॉलन या बोल सकते हैं 21 आवर 45 मिनट। तो ये भी आपका टाइम हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है, देखिए नेक्स्ट पॉइंट आपका ये दे रखा है, ये क्या है, 12 P M, 12 hour zero zero P M, ठीक है। तो ये जो पीएम वाला टाइम है आपका, अगर 24 आवर में जाएंगे तो कहाँ तक चलता है वो, जो आपका टाइम है कहाँ तक चलता है, जीरो से लेकर आपका 12 तक चलता है। तो ये तो अभी 12 तक है ही, तो 12 वाला क्या हो जाएगा आपका, 12 भी आपका क्या रहेगा, 24 आवर सिस्टम वाला आपका टाइम क्या रहेगा, 12 आवर जीरो जीरो मिनट। तो ये तो है फर्स्ट एग्जाम्पल। पहले आपको खुद से करना है, इसको आप बिल्कुल रफ कर दीजिए, आपको जो सॉल्यूशन है वो नहीं देखना है। आपको क्या करना है, आपको अपने आप से करना है, फिर इसके बाद में आपको सॉल्यूशन देखना है, आपको देखना है कि 12 आवर सिस्टम को 24 आवर सिस्टम में आप चेंज कर पा रहे हो या फिर नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, this is the whole analysis of this topic. और जो इसका लास्ट पार्ट है, एक और पार्ट बचा है जिसमें टेम्परेचर और एरिया को मेजर करना मैं बताऊंगा आपको। दोनों का ही मैं एक साथ वीडियो लेके आऊँगा, तो आपको कोई हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं, एक बार में ही पूरा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आप कोई भी डाउट है आप उसको कमेंट करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। साथ में अपने जो फ्रेंड्स हैं जो जिनको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो उन तक आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। Now thank you for watching, thank you.